हेलो दोस्तों, आज आपको Helping Ideas की मदद से सहारा रिफंड पोर्टल पर कैसे स्टेटस देखे ये बताया जाएगा। आप वीडियो को पूरा देखते रहिए और चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर करें। सहारा रिफंड एप्लीकेशन स्टेटस क्या है, कौन-कौन इससे अपना एप्लीकेशन की वर्तमान स्थिति जा सकते हैं। जितने भी लाभार्थी सहारा रिफंड के लिए ऑनलाइन आवेदन किए थे और उनका पैसा अभी तक नहीं आया है, और वह भी यह जानना चाहते हैं कि उनका पैसा अभी तक क्यों नहीं आया और उनका आवेदन अस्वीकृत तो नहीं हो गया या उनके द्वारा आवेदन में कोई त्रुटि तो नहीं रह गई। इन सभी जानकारी को जानने के लिए सहारा रिफंड पोर्टल पर सहारा रिफंड एप्लीकेशन स्टेटस का लिंक एक्टिव कर दिया गया है, जिसके सहारे आप अपने आवेदन की स्थिति को जान पाएंगे और अपनी कमी को दूर कर पाएंगे। सहारा रिफंड एप्लीकेशन स्टेटस चेक करने के लिए आप ऑनलाइन अपने मोबाइल से कंप्यूटर के सहारे देख सकते हैं। स्टेटस चेक करने के लिए क्या है पूरी प्रक्रिया, हम आपको स्टेप स्टेप बताने की कोशिश करेंगे। Sahara refund application status check करने की प्रक्रिया इस प्रकार है। सबसे पहले आपको उनके आधिकारिक वेबसाइट पर आना होगा या नीचे दिए गए लिंक पर जाना होगा। इसके बाद आपको डिपॉजिटर लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। इसके बाद आपसे कुछ महत्वपूर्ण जानकारियां मांगे जाएंगे, जैसे आधार नंबर और उससे जुड़ा हुआ मोबाइल नंबर, जिसे भरकर आप सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपके सामने आपका एप्लीकेशन स्टेटस शो करेगा। कुछ पर पेंडिंग और कुछ पर रिजेक्ट लिखा हो सकता है। इसका मतलब है कि अभी भी जांच चल रही है और रिजेक्ट के केस में कुछ गलत डाटा फीड हुआ है जो मैच नहीं हो रहा है। अतः इस प्रकार आप Sahara refund application status check कर सकते हैं और अपने आवेदन की स्थिति जान सकते हैं।